करीब छह करोड़ छह लाख साल पहले हमारी दुनिया में जिंदगी के लिए कुछ भयानक हुआ था। इकोसिस्टम पर दोहरी मार पड़ी। बड़े बड़े ज्वालामुखी फटने से एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड भर गई और मैनहट्टन जितना बड़ा एस्टेरॉयड पृथ्वी से टकराया। उससे उड़ने वाली धूल ने कई पौधों पर प्रकाश संश्लेषण को कम या बंद कर दिया, जिससे शाकाहारी और उनका शिकार करने वाले मांसाहारी जानवर भूखे मर गए। कुछ ही समय में दुनिया की तीन चौथाई प्रजातियाँ हमेशा के लिए खत्म हो गईं और भीमकाय डायनासोर, उड़ने वाले टेरोसॉरस, शेल्ड स्क्विड और समुद्री रेप्टाइल्स जो सदियों से पनप रहे थे इतिहास के पहले ही विलुप्त हो गए। शायद डायनासोर खास तौर पर बदकिस्मत थे, लेकिन पृथ्वी के इतिहास में अलग अलग तरह के बड़े जानवर विलुप्त हुए हैं और हमारे चारों तरफ आज भी ऐसा हो रहा है। एनवायरनमेंट बदलते हैं, जिससे कुछ प्रजातियाँ मुश्किल में पड़ जाती हैं, तो कुछ के लिए नए अवसर पैदा होते हैं। आक्रामक प्रजातियाँ नई जगहों पर चली जाती हैं और स्थानीय प्रजातियों पर हावी हो जाती हैं। कुछ मामलों में जो जीव माहौल में अच्छी तरह ढल जाते हैं, उनकी वजह से दूसरी प्रजातियाँ नष्ट हो जाती हैं। कभी-कभी एनवायरनमेंट में इतनी तेजी से बदलाव आते हैं कि ज्यादातर जीव उसे अपना ही नहीं पाते, इसलिए हजारों प्रजातियाँ पल भर में खत्म हो जाती हैं। इसे मास एक्सटिंक्शन इवेंट कहते हैं। वैसे इस तरह की घटनाएँ बहुत ही कम होती हैं। पेलेंटोलॉजिस्ट्स ने फॉसिल रिकॉर्ड्स में आए बड़े बदलावों से ऐसी कई घटनाओं का पता लगा लिया है, जहाँ कई जियोलॉजिकल परतों में बने रहने वाले वंश अचानक गायब हो गए। इन मास एक्सटिंक्शंस के इस्तेमाल से पृथ्वी के इतिहास को अलग-अलग कालखंडों में बांटा जाता है। वैसे तो डायनासोर का विलुप्त होना सबसे जानी मानी घटना है, लेकिन सबसे बड़ी घटना डायनासोर के जन्म से बहुत पहले हुई थी, 25 करोड़ 20 लाख साल पहले, पर्मियन और ट्रायसिक काल के बीच। पृथ्वी की सारी जमीन एक साथ इकट्ठा हो गई और एक विशाल महाद्वीप बना, पेंजिया। जब ये हिस्से इकट्ठे हुए, इनका अंदरूनी हिस्सा रेत से भर गया और एक अकेली तटरेखा ने कई उथले ट्रॉपिकल समुद्रों को खत्म कर दिया, जहाँ कई तरह के जीव पनपते थे। साइबेरिया में बड़े-बड़े ज्वालामुखी फटे और पृथ्वी का तापमान तेजी से बढ़ा, जो एक विशाल ग्रीन हाउस इफेक्ट हो सकता था। इन मुसीबतों ने समुद्र में पंचानवे प्रतिशत प्रजातियों को विलुप्त कर डाला और धरती पर पर्मियन के अजीब रेप्टाइल्स ने अपने पूर्वजों को आगे बढ़ाया। उन डायनासोर्स को आज हम और भी अच्छी तरह से जानते हैं।
लेकिन मास एक्सटिंक्शंस सिर्फ पुराने जमाने की ही बात नहीं है। पिछले लाखों सालों में पृथ्वी के ध्रुवों पर बर्फ के परतों के पिघलने और जमने की वजह से समुद्र के स्तर में उतार चढ़ाव आता रहा है, जिससे मौसम के पैटर्न और समुद्री बहावों में भी बदलाव आया। बर्फ की चादरें फैली, पीछे हटीं और फिर से वापस आईं। तो कुछ जानवरों ने खुद को बदलावों के हिसाब से ढाल लिया या ऐसी जगह चले गए जो उन्हें सूट करती हों। लेकिन बाकी, जैसे कि जमीन पर रहने वाले बड़े स्लोथ्स, लकड़बग्घे और मैमथ विलुप्त हो गए। इन बड़े स्तनधारियों का विलुप्त होना बर्फ की परतों के पिघलने की वजह से मौसम और इकोसिस्टम में आए बदलावों से मेल खाता है। लेकिन एक लाख पचास हजार साल पहले अफ्रीका में एक खास होमिनिड प्रजाति के उदय के साथ एक परेशानी भी आई। नए माहौल में खुद को ढालने के लिए नए औजार बनाने और खाने का इंतजाम करने और शिकार करने वाले इंसान शायद अकेले इन बड़े जानवरों के विलुप्त होने की वजह नहीं है, क्योंकि उनमें से कुछ जानवर हजारों साल तक हमारे साथ रहे हैं। लेकिन यह बात साफ है कि आज हमारे औजार और तरीके इतने असरदार हो गए हैं कि इंसान एनवायरनमेंट के बारे में सोचता ही नहीं है, बल्कि वो इसे लगातार बदल रहा है। पुराने इकोसिस्टम की वजह से प्रजातियों का विलुप्त होना एक आम बात है, लेकिन स्टडीज बताती हैं कि आज कई जीवों के विलुप्त होने की दर सामान्य स्तर से सैकड़ों हजारों गुना ज्यादा है। लेकिन अपनी जिस खासियत से इंसान मास एक्सटिंक्शंस को बढ़ावा दे सकता है, उसी से वो इसे रोक भी सकता है। विलुप्त की पिछली घटनाओं के बारे में जानकर और ये समझकर कि आज एनवायरनमेंट बदलने से क्या हो रहा है, इस जानकारी से दूसरी प्रजातियों पर अपने असर को कम करके हम दुनिया पर मानवता के असर को बड़े-बड़े विनाशकारी एस्टेरॉयड जैसी चीजों के बजाय भविष्य में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का हिस्सेदार बना सकते हैं। प्रकृति की रक्षा और संरक्षण हर देश, कंपनी और समुदाय की प्राथमिकता होनी चाहिए। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसके लिए कौन-कौन से ठोस कदम उठाए जा सकते हैं, तो ed dot ted dot com slash earth school पर जाएं।